गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और एक बार फिर से आपका स्वागत है ugc net पर। तो दोस्तों, आज ही हमारी करंट अफेयर की सेकंड क्लास है। जो पहली क्लास थी उसमें मैंने देखा कि आपके बहुत ही अच्छे रिव्यू आए हैं, तो इसलिए आज इस क्लास को हम पहले से भी ज़्यादा बेटर करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, ugc net जिन्होंने भी हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, शेयर ज़्यादा कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त उस पर भी जाकर ज्वाइन कीजिए, ताकि आपको अगर कोई भी डाउट हो, कोई क्यूरी हो तो आप उस पर हमें मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और हमारे नए नए जो भी अपडेट्स होंगे हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप पर मैसेज करते रहेंगे, जिससे आपको हमारे नए अपडेट्स के बारे में पता चलता रहेगा। हमारी वेबसाइट भी है दोस्तों, W W dot U C G dot U C G net dot com. तो हमारी वेबसाइट पर आप जाइए, वहाँ पर आप ये जितने भी हम क्वेश्चंस हैं उनकी आपको वहाँ पर पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे। और भी हमारे जो कंप्यूटर से रिलेटेड हमारे जो कोर्सेज हैं उनके बारे में भी आपको वहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। तो दोस्तों, बढ़ते हैं अब हमारे क्वेश्चंस की तरफ और देखते हैं हमारे क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके लिए। ugc net के अलावा भी आपके अदर जो भी एग्ज़ाम है उनमें भी करंट अफेयर के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कि कोरोना वायरस का नया आधिकारिक नाम क्या है। तो कोरोना वायरस का नया आधिकारिक नाम क्या है कि what is the new official name of corona virus. Corona with nineteen, A V D eighteen, COVID nineteen या सी एच आई डी नाइनटीन। तो कोरोना वायरस का जो आधिकारिक नाम है वह है कोविड नाइन्टीन। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा कोरोना वायरस को आधिकारिक तौर पर कोविड नाइन्टीन नाम दिया गया है। यह नाम अन्य नामों के उपयोग से बचने के लिए दिया गया है जो गलत या कलंकित हो सकते हैं। Corona virus has officially been named as COVID nineteen by the World Health Organization. The new name has been given to avoid the use of other name that may be inaccurate or systematizing. To win the Oscar 2020 award for best picture. कि कौन सी फिल्म बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर 2020 पुरस्कार जीतने वाली पहली गैर अंग्रेजी फिल्म बन गई है। तो पहली गैर अंग्रेजी फिल्म जो कि बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर 2020 को उसको कि बेस्ट पिक्चर का अवार्ड मिला गया है, जो कि गैर अंग्रेजी फिल्म है। कि which film become the first non English film to win the Oscar 2020।
कौन सी ऑप्शन है कि पैरासाइट, ऑप्शन बी आयरिश व्यक्ति, ऑप्शन सी 1917 या ऑप्शन डी जोजो खरगोश। तो इसका राइट आंसर होगा पैरासाइट। कि South Korean film Parasite directed by Bong Joon Ho created history by becoming the first non English film to win the Oscar 2020 award for best picture. कि परजीवी बोंग जून हो द्वारा निर्देशित दक्षिण कोरियाई फिल्म पैरासाइट ने पिक्चर बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर 2020 पुरस्कार जीतने वाली पहली गैर अंग्रेजी फिल्म बनकर इतिहास रच दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इस वर्ष किस सैन्य इकाई ने राष्ट्रपति का रंग जीता है? किस वर्ष कौन सी जो सैन्य इकाई है उसने जो कि राष्ट्रपति का रंग जीता है? कि which military unit won the president's colour this year. Option है कि ऑप्शन ए है I N S Vikrant, option B I N S Sutlej, option C I N S Shivaji या option D I N S Shivalik. I N S Shivaji by President Ramnath Kovind on February 13, 2020 for its outstanding contribution in training modern days marine engineers. The President's Colour is the highest honor that is awarded to any Indian military. तो दोस्तों आईएनएस विक्रांत जो कि मैं आपको आईएनएस विक्रांत क्या है, तो आईएनएस विक्रांत है कि इसकी मैं बात अगर बात करूं तो ये एक एच एम एस हिम्यू, इसको हम एच एम एस हरक्यूलिस के नाम से भी जाना जाता है। यह 1961 में भारतीय सेना में शामिल हुआ था। तो आईएनएस जो है इसको एच एम एस हरक्यूलिस के नाम से भी जाना जाता है। और अगर इसकी बात करें तो ये 1916 में भारतीय सेना में शामिल हुआ था। 31 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को इसमें इसको जो काम से हटा दिया गया था। अगर इसकी मैं लंबाई की बात करूँ कि इस जहाज़ की लंबाई कितनी है तो 260 मीटर इसकी लंबाई, और चौड़ाई की अगर मैं बात करूँ आईएनएस विक्रांत की तो इसकी चौड़ाई है 60 मीटर। इस पोत को उन्नीस सौ सत्तावन में 1957 में ब्रिटेन से खरीदा गया था।
बात करें I N S Shivalik की, तो ये भारतीय नौसेना के लिए कि निर्मित चुपके मल्टी रोल फ्रिगेटस के अपने वर्ग का प्रमुख जहाज़ है। वह भारत द्वारा निर्मित पहला स्टील्थ युद्धपोत है, यानी जो भारत के द्वारा निर्मित है। वह मुंबई में स्थित मझगांव डॉक लिमिटेड में बनाया गया था। अगर मैं इसकी बात करूँ कब शामिल किया गया तो 29 अप्रैल को, 29 अप्रैल 2000 है एक सौ बयालीस पॉइंट पाँच मीटर। इसके अलावा I N S Sutlej है, ये कि 1 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को शामिल किया गया था। अगर इसकी लंबाई की बात करूँ तो सत्तासी पॉइंट आठ मीटर इसकी लंबाई है। नेक्स्ट है नंबर फोर्थ क्वेश्चन हमारा कि प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम किस दिवंगत केंद्रीय मंत्री के नाम पर रखा गया? तो भारत प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम किस दिवंगत केंद्रीय मंत्री के नाम पर रखा गया? तो Pravasi Bharatiya Kendra has been renamed after which late union minister? Option A Sushma Swaraj, option B Atal Bihari Vajpayee, option C Arun Jaitley, option D Manohar Parrikar. इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सुषमा स्वराज। प्रवासी भारतीय Kendra was renamed after late Sushma Swaraj on February 13 February 2020. The Kendra will now be known as Sushma Swaraj Bhavan. The move aim to move to commemorate the late leader's invaluable service to Indian. यानी कि 13 फरवरी 2020 को स्वर्गीय जो सुषमा स्वराज के बाद प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदल दिया गया। केंद्र को अब सुषमा स्वराज भवन के नाम से जाना जाएगा। इस कदम का उद्देश्य भारतीय कूटनीति में दिवंगत नेता की अमूल्य सेवा को स्मरण करना है। तो सुषमा स्वराज आप सभी इनको जानते होंगे। सुषमा स्वराज जो थी एक्सपायर हो चुकी है हमारी। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो ये पूर्व विदेशी मंत्री भी रह चुकी है सुषमा स्वराज। और इनका जन्म हुआ था जो कि 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को इनका जन्म था और इनकी मृत्यु जो कि फ़िलहाल हुई है 6 अगस्त 2019 को इनकी मृत्यु हो गई थी। अटल बिहारी वाजपेयी जो कि हमारे पूर्व प्रधानमंत्री आप सभी जानते हैं, ये भी बीजेपी के थे कार्यकर्ता और ये पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं। अगर इनके जन्म दिवस की बात करें तो 25 दिसंबर 1924 को अटल बिहारी वाजपेयी का जन्म हुआ था। अगर इनकी मृत्यु की बात करूँ तो 16 अगस्त 2018 को इनकी मृत्यु हुई थी और ये तीन बार हमारे प्रधानमंत्री रह चुके हैं।
नेक्स्ट की अरुण जेटली। अरुण जेटली भी हमारे पूर्व रक्षा मंत्री रहे हैं और ये भी भारतीय जनता पार्टी से थे। और इनके जन्म की बात करें तो 28 दिसंबर उन्नीस सौ बावन के इनका जन्म हुआ था। और इनकी मृत्यु की बात करें तो 24 अगस्त 2019 को इनकी मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट है कि मनोहर पारिकर। मनोहर पारिकर पूर्व गोवा के मुख्यमंत्री थे और इनके जन्म 13 दिसंबर 1955 को हुआ था। और अगर इनकी मृत्यु की बात करें तो 17 मार्च 2019 को इनकी मृत्यु हुई थी। ये भी भारतीय जनता पार्टी से थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the name of the Indian origin scientist which leading the research team to develop the corona virus vaccine. यानी कि कोरोना वायरस वैक्सीन विकसित करने के लिए अनुसंधान दल का नेतृत्व करने वाली भारतीय मूल के वैज्ञानिक का नाम क्या है? तो भारतीय मूल के वैज्ञानिक का क्या नाम है जो कि कोरोना वायरस वैक्सीन विकसित करने के लिए अनुसंधान दल का नेतृत्व कर रही है? इसका राइट आंसर है S S Vasan. S S Vasan भारतीय मूल के वैज्ञानिक एस एस वासन ऑस्ट्रेलिया में वैज्ञानिकों की एक टीम का नेतृत्व कर रहे हैं ताकि कोरोना वायरस के उपचार के लिए एक वैक्सीन तैयार की जा सके। ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रीय मंडल वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान संगठन अध्ययन का संचालन कर रहे हैं। Indian origin scientist S S Vasan is leading a team of scientist in Australia to prepare a vaccine for the treatment of corona virus. The Commonwealth Scientist and Industrial Research Organisation of Australia is conducting the study. Next question है कि who become the first Indian to receive I O C S honourable mention. IOC का एबल सम्मान्य उल्लेख पाने वाले पहले भारतीय कौन बने? ऑप्शन ए कि Rahul Dravid, option B Anil Kumble, option C Pullela Gopichand या ऑप्शन डी रवि शास्त्री। यानी कि आईओ आईओसी का एबल सम्मान्य उल्लेख पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा पुलेला गोपीचंद। पुलेला गोपीचंद भारतीय राष्ट्रीय बैडमिंटन टीम के कोच पुलेला गोपीचंद को कोचिंग के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए IOC coach life time achievement awards सम्मान्य उल्लेख से सम्मानित किया गया। यानी कि the coach of Indian nation badminton team Pullela Gopichand has been honoured with the IOC coach life time achievement awards honourable mention for his excellent contribution in the field of coaching.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि F I H men's player of the year 2019 का पुरस्कार men's player of the year 2019 award. Option A Vivek Sagar Prasad, option B Lalremsiami, option C Manpreet Singh या ऑप्शन डी जगमीत सिंह। यानी कि F I H men's player of the year 2019 का पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी मनप्रीत सिंह। मनप्रीत सिंह भारतीय हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह एफ I H के men's player of the year 2019 का पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। उन्होंने बेल्जियम के आर्थर वैन डोरेन और अर्जेंटीना के लुकास विला को हराकर सम्मान हासिल किया। यानी कि Indian hockey team captain Manpreet Singh has become the first Indian to win FIH Men's Player of the Year 2019 award. He beat Belgium's Arthur Van Doren and Argentina's Lucas Villa to win the honors. Next question है कि निम्नलिखित में से किसे हाल ही में एफ I H द्वारा 2019 की सर्वश्रेष्ठ उभरती हुई महिला खिलाड़ी के रूप में चुना गया? तो एफ I H के द्वारा 2019 की जो सर्वश्रेष्ठ उभरती हुई महिला का खिताब महिला खिलाड़ी के रूप में किसे चुना गया? Who among the following was recently selected as the best emerging female player of 2019 by F I H? F I H के द्वारा जो 2019 की सर्वश्रेष्ठ उभरती महिला खिलाड़ी के रूप में चुना गया। Option A Juliet Jankunas, option B Lalremsiami, option C Frederick Matla Matla जो कि भारतीय स्ट्राइकर लाल रेसियामी को दो यानी कि फेडरिक मतला भारतीय स्ट्राइकर लाल रेसियामी को 2019 के एफ I S महिला राइजिंग स्टार के रूप में नामित किया गया था। उन्होंने अर्जेंटीना के जूलियट जानकुनास और नीदरलैंड के फेडरिक माटला को हराकर पुरस्कार जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आरबीआई की अधिसूचना के अनुसार कौन एक नए करेंसी नोट पर हस्ताक्षर करेगा?
According to the RBI notification who will sign the new one rupees currency note, यानी कि आरबीआई की जो नोटिफिकेशन आया, नई सूचना ये उसके अनुसार एक रुपये का जो करेंसी नोट है उस पर सिग्नेचर कौन करेगा। ऑप्शन ए आरबीआई के गवर्नर, ऑप्शन बी वित्त मंत्री, ऑप्शन सी वित्त सचिव, ऑप्शन डी भारत के राष्ट्रपति। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी फाइनेंस सेक्रेटरी। वित्त सचिव केंद्र सरकार जल्द ही नए सिक्योरिटी फीचर के साथ एक रुपये का नया नोट लाने जा रही है। इस नोट के शीर्ष पर हिंदी में भारत सरकार लिखा हुआ। नए एक रुपये के नोट पर वित्त सचिव अतनु चक्रवर्ती द्वारा हिंदी और अंग्रेजी दोनों में हस्ताक्षर किए जाएंगे। कि the central government will soon be introducing a new one rupee note with new security features. The government of India will be written in Hindi on the top of his note. The new one rupees note will be signed by Financial Secretary Atanu Chakraborty in both Hindi and English. अब आरबीआई के अगर गवर्नर की बात करें कि आरबीआई के मंत्री यानी कि फाइनेंशियल जो मिनिस्टर है उसकी बात की जाए तो वह है सीतारमन। वित्त सचिव की बात की जाए तो अजय भूषण पांडे, और राष्ट्रपति की बात करूं मैं तो रामनाथ कोविंद, जो कि आपको सबको पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who recently launch the step with refugee campaign. हाल ही में स्टेप विद रिफ्यूजी अभियान किसने चलाया था? Option A UNICEF, option B W W F, option C OPEC या option D uni H C R. इसका राइट आंसर होगा option D uni H C R, यानी कि यूनी एच सी आर शरणार्थियों के लिए संयुक्त राष्ट्र के उच्चायुक्त U N H C R ने हाल ही में स्टेप विद रिफ्यूजी अभियान शुरू किया। इस अभियान में भाग लेने वाले व्यक्ति 12 महीनों में 2 बिलियन किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए खुद को चुनौती देंगे। मैं बात करूँ अगर यूनिसेफ की, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ या ओपेक या इसके बारे में हम थोड़ी डिटेल से देखते हैं कि यूनिसेफ क्या है। तो यूनिसेफ के बारे में यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड्स, इसका अगर मुख्यालय की बात करें तो इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क में। इसके अगर मुखिया की बात करें कि इसका मुखिया कौन है यूनिस यूनिसेफ के, तो वो है हेनरिटा एच फोरे। अगर इसकी स्थापना कब हुई थी कि यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी, तो वह है ग्यारह दिसंबर 1946 को इसकी स्थापना हुई थी। यह संयुक्त राष्ट्र बाल कोष है। अगर इसके उद्देश्य की बात करें कि क्या इसका युद्ध उद्देश्य, स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। बात करें W W F, W W F है World Wide Fund for Nature. W W F की अगर मुख्यालय की बात करें तो वह है ग्लैंड में, जो कि स्विट्ज़रलैंड में है। इसकी स्थापना की गई थी 29 अप्रैल 1961 को। इसके जो अध्यक्ष है वो हैं Pawan Sukhdev. UNHCR United Nation High Commissioner for Refugee, इसका अगर मुख्यालय की बात करें तो इसका मुख्यालय है जेनेवा, स्विट्ज़रलैंड। इसके मुखिया तो वह है फिलिपो ग्रांडी। और इसकी अगर मैं बात करूं कि इसकी स्थापना कब हुई थी तो वो होती चौदह दिसंबर 1950। कि अगर इसका उद्देश्य देखते हैं कि इसका उद्देश्य क्या था, इसका उद्देश्य था कि शरणार्थियों की समस्याओं के प्रति आपात राहत, पुनर्वास सहायता, सुरक्षा तथा स्थायी निदान उपलब्ध कराना। ओपेक, ओपेक है Organisation of the Petroleum Exporting Country. ये तेरह देशों का एक संगठन होता है। इसके अगर मुख्यालय की बात करें तो यह है वियना, ऑस्ट्रिया में। इसकी स्थापना कब हुई थी तो इसकी स्थापना भी सितंबर 1960 में। और इसका जो काम होता है वो पेट्रोलियम निर्यातक देशों का ये एक संगठन है, जो कि तेरह देशों का ये संगठन है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे साथ, दोस्त हमारे साथ जुड़ सकें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।